नमस्कार नहीं welcome you world affairs मैं हूं prashant dhawan. Now recently आपने देखा होगा कि united nations के सिक्योरिटी काउंसिल में 14 कंट्रीज इंक्लूडिंग यूएस इंक्लूडिंग Russia सब लोगों ने मिलकर कोशिश करी कि pakistan बेस्ड एक आतंकवादी को एक यूएन डेजिग्नेटेड आतंकवादी डिक्लेयर कर दिया जाए, मगर china ने फिर से दूसरी बार एक पाकिस्तानी आतंकवादी को यूएन सिक्योरिटी काउंसिल में बचा लिया। इससे पहले आपको याद होगा जून महीने में भारत ने कोशिश करी थी कि अब्दुल रहमान माकी को डेजिग्नेट करवाया जाए as a UN terrorist. China ने उस वक्त भी ब्लॉक कर दिया था और रिसेंटली एक दिन पहले ही india ने china के डबल स्टैंडर्ड्स को लेकर china पे प्रेशर बिल्ड किया और उसके अगले ही दिन हमने देखा है कि china ने एक और पाकिस्तानी आतंकवादी को यूएन सैंक्शन से बचा लिया। ना यहाँ पे ऑब्वियसली आप सोचेंगे कि china ये सब क्यों कर रहा है, तो इसका मेन पर्पस है pakistan को एफएटीएफ की ग्रे लिस्ट से बाहर निकालना। इस वीडियो में मैं आपको समझाऊंगा कि ये सारे स्टेप्स किस तरीके से pakistan को एफएटीएफ ग्रे लिस्ट से बाहर रखेंगे और जो मोस्ट रिसेंट आतंकवादी china ने बचाया है अब्दुल राउफ अजहर के नाम से, इसकी कितनी ज्यादा एक पुरानी और कड़वी हिस्ट्री है विद india, ये भी हम डिस्कस करेंगे। बहुत कुछ आपको जानने को मिलेगा, मगर आगे बढ़ने से पहले आपसे क्वेश्चन पूछूंगा। क्वेश्चन यहाँ पर यह है कि गुस्तावो पेत्रो, ये नाम आजकल बहुत ज्यादा न्यूज में है। आपने हो सकता है कि इस पे आर्टिकल देखी हो, लिखा जा रहा है कि पहली बार है कि एक देश में, एक पर्टिकुलर देश में एक लेफ्टिस्ट आदमी बना हो प्रेसिडेंट। तो आपको यहाँ पे बताना है कि गुस्तावो पेत्रो रिसेंटली किस कंट्री के प्रेसिडेंट बने हैं। यह है यहाँ पे आपकी ऑप्शंस, कोलंबिया, ब्राजील, ग्रीस या फिर अर्जेंटीना। कमेंट सेक्शन में सब लोग करो आंसर। जो लोग सही आंसर करेंगे उनकी कमेंट को मैं हार्ट दे दूंगा ताकि बाकी लोग भी समझ पाए कि सही आंसर क्या है। नाउ सबसे पहले तो यहाँ पे आपको जानना होगा कि अब्दुल राउफ अजहर ने किस तरीके से india की जो फाइट है अगेंस्ट टेररिज्म इसको भारी नुकसान पहुंचाया था और अजीत डोभाल क्यों इस केस में पर्सनली इतने इंटरेस्टेड होंगे। देखिए, पहली बात तो अब्दुल राउफ अजहर यंगर ब्रदर है, छोटा भाई है मसूद अजहर का। मसूद अजहर आपको पता होगा इसने 26/11 हमले करवाए थे। उसके अलावा भी भारत में जो वेरियस आतंकवादी हमले हो चुके हैं उसमें मसूद अजहर इन्वॉल्व रहा है। मगर अब्दुल राउफ अजहर का सबसे बड़ा गुनाह ये नहीं है कि ये एक यूएन डेजिग्नेटेड आतंकवादी के साथ मिलकर काम करता है, उसका भाई है। इंडियन पर्सपेक्टिव से जब भी हम ये नाम देखते हैं अब्दुल राउफ अजहर, हमको याद आता है 1999। ये वो साल है जब एयर india की फ्लाइट 814 हाईजैक हो गई थी। हुआ क्या कि एयर india की एक फ्लाइट थी, ये नेपाल से जा रही थी india में, मगर अनफॉर्चुनेटली कुछ आतंकवादी पैसेंजर्स बनकर फ्लाइट पे चढ़ गए और फ्लाइट को रास्ते में ही, हवा में ही हाईजैक कर लिया, पायलट के सर पे बंदूक रख दी और ये कहा कि ये फ्लाइट ना अब तुम लेके जाओगे सीधा अफगानिस्तान के शहर कांदाहार में। और उसके बाद जो फ्लाइट लैंड करनी थी india में, उसको ले जाया गया कांधार में, वहां पे फ्लाइट लैंड हुई। अब india के लिए प्रॉब्लम ये थी कि उस वक्त अफगानिस्तान में यूएसए था नहीं, यूएसए अफगानिस्तान में 9/11 के बाद आया है। उस वक्त अफगानिस्तान में राज था तालिबान का और तालिबान के बहुत ही ज़्यादा गहरे लिंक्स थे pakistan की आईएसआई के साथ। तो india का हाईजैक प्लेन अफगानिस्तान की धरती पर खड़ा रहा, मगर इंडियन मिलिट्री कुछ यहाँ पे एक्शन ले नहीं पाई क्योंकि तालिबान ने india के मिलिट्री एक्शन को ब्लॉक कर दिया था। अब इस दौरान यहाँ पर पिक्चर में आते हैं अजीत डोभाल साहब। अजीत डोभाल साहब भारत सरकार की तरफ से यहाँ पर नेगोशिएट कर रहे थे, बातचीत कर रहे थे आतंकवादियों के साथ कि जो बहुत सारे यहाँ पर पैसेंजर्स हैं, करीब 180 से ऊपर पैसेंजर्स थे यहाँ पर, इनको किन शर्तों पे छोड़ा जाएगा, यहाँ पे आतंकवादियों को क्या चाहिए। और इस दौरान अब्दुल राउफ अजहर ने एक शर्त ये रखी कि india में जो तीन बड़े आतंकवादी कैद है इनको छोड़ा जाए, तभी ये जो हाईजैक फ्लाइट है यहाँ से लोगों को रिहा किया जाएगा। और india को मजबूरी में आके सिंस अपने पैसेंजर्स को हमको बचाना था, हमें बहुत बड़े बड़े आतंकवादी रिहा करने पड़े। ये आतंकवादी थे मुश्ताक अहमद जरगार, अहमद उमर सईद शेख और मसूद अजहर खुद। जी हाँ, 26/11 का मास्टरमाइंड 1999 में रिहा किया गया, नहीं तो इससे पहले ये india की जेल में था। अब यहाँ पर आप पूछोगे तो एटलीस्ट एयर india के जो यहाँ पर पैसेंजर थे वो बच गए। देखिए, एक कैजुअलिटी आई, एक पैसेंजर यहाँ पे अनफॉर्चुनेटली मारा गया, मगर बाकी जो सारे पैसेंजर्स थे ये बच गए। और अजीत डोभाल साहब ने काफ़ी बार ये कहा है कि कांधार हाईजैकर्स का कुछ और हाल होता, इंडियन आर्मी इनको बहुत ही बुरी तरीके से मारती अगर तालिबान और आईएसआई मिलके यहाँ पे काम ना कर रहे होते। आईएसआई ने खूब सपोर्ट किया इन हाईजैकर्स को, तालिबान ने इतनी कोऑपरेशन करी नहीं india के साथ, और इसलिए इन दी एंड india को ये तीन आतंकवादी छोड़ने पड़े। और लॉन्ग टर्म में आप अगर सोच कर देखो तो india को भारी नुकसान हुआ, इन आतंकवादियों ने फिर कई गुना ज्यादा लोग india में और मारे। तो इसलिए मैं कह रहा था कि अब्दुल राउफ अजहर के केस में अजीत डोभाल साहब खुद भी इंटरेस्टेड होंगे, क्योंकि इस आतंकवादी की वजह से कई इनोसेंट लोग मारे गए india में। अब आप सोच कर देखो, एक ऐसा आतंकवादी जिसने इतना बड़ा एक काम किया, जिसके बारे में नोन है कि ये मसूद अजहर का भाई है, उसके साथ मिलकर काम करता है, china यहाँ पर कहता है कि इसके बारे में ना, अब्दुल राउफ अजहर के बारे में हमको 100% नॉलेज है नहीं, तो हम इसको यहाँ पर डिक्लेयर नहीं कर सकते as a UN designated terrorist. जबकि यूएन सिक्योरिटी काउंसिल में जो बाकी 14 कंट्रीज हैं, सबने इंक्लूडिंग india ऑफ कोर्स, सबने यूनिलैटरली कहा कि यह आदमी आतंकवादी है, क्योंकि एविडेंस इतना बड़ा है आपके सामने, it is all well documented. Abdul Rauf Azhar की इन्वॉल्वमेंट सबको पता है कैसे थी यहाँ पर। मगर china और pakistan आज के समय ये कोशिश कर रहे हैं कि ऐसा प्रिटेंड करे एफएटीएफ की टीम के सामने कि मसूद अजहर, इसका भाई, इसके बाकी जो आतंकवादी ग्रुप के लोग हैं, ये सब एक्चुअली pakistan में है ही नहीं, ये मिसिंग है, ये शायद अफगानिस्तान में चले गए। अभी आपको पता होगा कि एफएटीएफ की एक टीम है, ये विजिट करेगी pakistan को। अगर इस टीम को लगा कि pakistan में अब आतंकवाद इतना है नहीं, यहाँ पे इतने आतंकवादी नहीं है, तो ये एफएटीएफ की टीम कह सकती है कि pakistan को एफएटीएफ की ग्रे लिस्ट से निकाल दिया जाए। अब pakistan के सामने प्रॉब्लम ये है कि कई जो यहाँ पे बड़े आतंकवादी हैं इनके खिलाफ केस कर दिया, प्रॉपर कानूनी कार्रवाई करी, तो इनको बचाना बहुत ही मुश्किल हो जाएगा। तो pakistan की आईएसआई, इनकी आर्मी, ये सब मिलकर यही कोशिश कर रहे हैं कि इनको मिसिंग घोषित कर दो, ताकि जब एफएटीएफ की टीम आए pakistan कहे कि हमने इनको भगा दिया, ये हमारे देश में ही नहीं है, ये अभी अफगानिस्तान या फिर कहीं और है। ऑलमोस्ट आप कह लीजिए ओसामा बिन लादेन के केस में जिस तरीके से pakistan ने कई सालों तक यूएसए ने झूठ बोला कि ओसामा बिन लादेन अफगानिस्तान में है, pakistan में नहीं है, सेम गेम ये प्ले करेंगे एफएटीएफ के साथ। अब देखना होगा कि एफएटीएफ की टीम pakistan के इस झूठ को एक्सेप्ट कर लेती है या नहीं। और आप खुद सोच कर देखिए, अगर अब्दुल राउफ अजहर को डिक्लेयर कर दिया जाता एक pakistan बेस्ड यूएन डेजिग्नेटेड आतंकवादी, तो इससे एफएटीएफ की टीम के सामने सीधा एक एविडेंस होता कि देखिए मोस्ट रिसेंटली, अभी बस रिसेंटली united nations के सिक्योरिटी काउंसिल ने फिर से एक पाकिस्तानी आतंकवादी को डेजिग्नेट किया है, एक यूएन डेजिग्नेटेड टेररिस्ट, तो कैसे आप pakistan को ग्रे लिस्ट से निकाल सकते हैं। तो china देखिए यहाँ पर ऑलमोस्ट शेमलेसली pakistan की हेल्प कर रहा है ग्रे लिस्ट से निकालने की। और कहीं ना कहीं आप यही कहोगे ये डबल स्टैंडर्ड्स हैं। जब चाइनीज स्टूडेंट्स पे अटैक होता है इन pakistan, जब चाइनीज नेशनल्स पे अटैक होता है, तब china बात करता है टेररिज्म की, मगर यहाँ पे नॉन टेररिस्ट जिन्होंने भारी नुकसान पहुंचाया india को, उनको china हर तरफ से बचाने की कोशिश कर रहा है। अब यहाँ पर आप पूछोगे india के सामने ऑप्शन क्या है। india ने डिसाइड कर लिया है कि एफएटीएफ की टीम को हम यही बोलेंगे कि देखिए pakistan में बहुत सारे आतंकवादी हैं, मसूद अजहर है, इसका भाई है, तो इस बेसिस पर pakistan को ग्रे लिस्ट से अभी निकालना नहीं चाहिए। देखना होगा इवेंचुअली कि एफएटीएफ की टीम यहाँ पर क्या डिसीजन लेती है। ना वापस आते हैं अपने क्वेश्चन की तरफ के गुस्तावो पेत्रो आजकल न्यूज में हैं, ये रिसेंटली बन गए हैं president of which country, the first leftist president of which country. तो सही उत्तर यहाँ पे है ऑप्शन, ऑप्शन ए कोलंबिया। यहाँ पर आप देख पाओगे Gustavo Petro sworn in as Colombia's first leftist president. Uh, China Russia का क्लेम ये है कि ये एक, अ, बहुत ज़्यादा यूएस बैक्ड प्रेसिडेंट हैं और अब कोलंबिया और यूएस के रिलेशंस इनके अंडर काफ़ी हद तक इंप्रूव हो जाएंगे। और फाइनली यहाँ पर मैं ये भी ऐड कर दूं कि आप किसी भी एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं तो Unacademy का अभी स्पेशल एक ऑफर चल रहा है जिसके अंडर आपको सिक्स मंथ्स एक्स्ट्रा मिलेंगे। फॉर एग्जाम्पल लेट्स से आप प्रिपेयर कर रहे हैं फॉर यूपीएससी, तो आप यहाँ पर यूपीएससी सब्सक्रिप्शन के लिंक पर करोगे क्लिक और यहाँ पे आप देख पाओगे लिखा हुआ है कि आपको बारह महीने एक्स्ट्रा मिलेंगे अगर आप छत्तीस महीने का कोर्स परचेज करते हैं। अगर आप चौबीस महीने का कोर्स परचेज करते हैं तो छः महीने आपको एक्स्ट्रा मिलेंगे। तो मेरे हिसाब से बेस्ट यहाँ पे ऑफर है छत्तीस महीने का, क्योंकि सीधा आपका जो तीन साल का आपकी वैलिडिटी है ये बन जाएगी चार साल की अगर आप अभी ये कोर्स परचेज करते हैं। तो अगर आपके पास अभी टाइम है, आप एक कॉलेज स्टूडेंट है, आराम से आप मानते हैं कि दो हज़ार चौबीस पच्चीस के आसपास एक जेन्युइन अटेम्प्ट देना यूपीएससी का, तो आप जो ये छत्तीस महीने का कोर्स है ये कर सकते हैं purchase. Automatically you will get twelve months free. ये डिस्काउंट ऑफर बारह अगस्त तक है, बारह अगस्त मध्य रात्रि को ये ऑफर खत्म हो जाएगा। और जो यहाँ पर प्राइसेस लिखे हैं ये भी पे करने की आवश्यकता नहीं है, सिंपली यहाँ पर कोड डालिए PD10 और आप देखेंगे प्राइसेस अपने आप यहाँ पर गिरना भी स्टार्ट हो जाएंगे। So use the code PD10 and save money. So इसी नोट के साथ ये है वीडियो का अंत। Thank you for listening and as always God bless you all.